हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। तो साथियों, आज बात करेंगे यानी कि अगर जो अभी ये आर्मी का जो कॉमन एंट्रेंस एग्जाम पेंडिंग है, लगातार उसके ऊपर पंद्रह दिसंबर दिसंबर तक सुनवाई हो चुकी है। आफ्टर then जो अपना Airforce के जो joining है और कुछ pending Result हैं, ठीक है। तो अभी काफ़ी बच्चों के ये पॉइंट आ रहे हैं, उसमें काफ़ी लगातार ये बच्चे को ये पूछ रहे हैं कि सर अगर आ, कल को हम case jeet jate hain, है ना, यानी कि फैसला बच्चों के पक्ष में आ जाता है, तो उनमें से काफ़ी ढेर सारे बच्चों ने जो कुछ navy के थे, Airforce के थे और काफ़ी बच्चे उसमें से अपने आर्मी के थे जो कि अग्निवीर की भर्ती देख चुके हैं और यहाँ तक कि वो अग्निवीर में सेलेक्ट भी हो गए हैं और कुछ ही दिन बाद यानी कि वो ट्रेनिंग पे चले जाएंगे और अग्निवीर में सेलेक्ट हो जाएंगे। तो वो पूछना चाहते हैं कि सर कल को हमारा यानी कि जो एक case है हम जीत जाएंगे तो क्या हम जो ये भर्ती है हमारी क्या permanent होगी, यानी जो उनका अगर अगर जीत जाते हैं बच्चे तो कल को यानी कि जो Airforce वालों की joining होगी, उनके जो pending Result हैं वो जारी किए जाएंगे, या जो आर्मी के बच्चे हैं उनका यानी कि जो मेडिकल करा करके फिर अपना कॉमन एंट्रेंस एग्जाम लिया जाएगा और उसमें भी सिलेक्शन हो जाएगा। तो पूछ रहे हैं कि क्या सर हम जो अग्निवीर में सेलेक्ट हो गए तो क्या हमारे को वहाँ से छोड़ेंगे, क्या हमारे को वो permanent में तब्दील होगी? तो दोस्तों होता क्या था, पहले भी आज तक हमने देखा है हमारे साथ भी काफ़ी बच्चे ऐसे करते थे, जैसे मान लो किसी दौरान आपने किसी navy में भर्ती देखी है या Airforce में भर्ती देख ली है आपने एक साथ उसी दिन, जैसे आप मान लो पहले Airforce में भर्ती हो गए, चलो मैं आर्मी का एग्जांपल देता हूँ, आर्मी में भर्ती हो गए, आर, आर्मी का भी आपका Result आ गया, वहाँ पर भी आपका सिलेक्शन हो गया है, लेकिन वहीं देख रहे हैं कि आपका navy में सिलेक्शन हो गया है। तो दोस्तों इन मतलब हालातों में होता क्या है, एक जैसे कि NOC बोलते हैं उसको, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ता है इसके लिए कि भाई मेरा वहाँ भी सिलेक्शन हो गया है और यहाँ भी सिलेक्शन हो गया है, तो मैं ये नौकरी नहीं करना चाहता, ये सर्विस मैं नहीं करना चाहता हूँ और मैं दूसरे वाली सर्विस करना चाहता हूँ। तो लेकिन दोस्तों आर्मी में हमने ये चीज़ देखी है, आर्मी में वैसे तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दे देते हैं। जैसे हम क्या करते हैं, जो आर्मी वाले आर्मी में रहते हुए मान लो हम जॉब कर रहे हैं और सिविल की हमने मान लो कोई पुलिस में देख ली या आर्मी से कोई बेहतर सर्विस देख ली, तो हमें क्या होता है वो सीओ साहब के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दे करके वो आ, मतलब वहाँ पर ले जा पाता है कि मतलब जो आप दे पाता है। लेकिन अगर वहीं बात करें दोस्तों हम अग्निवीर भर्ती की, तो अग्निवीर भर्ती में क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा जो सारे नोटिफिकेशन आप लोगों के आए थे उसमें पॉइंट नंबर सात है, पॉइंट नंबर सात का यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो उसमें ए है, ए में लिखा हुआ है कि जब आप चार साल के लिए अग्निवीर में भर्ती हो जाओगे तो इस बीच में अगर आपने कोई ऐसा कुछ काम कर दिया तो आपको किसी भी वक्त आर्मी टर्मिनेट कर सकती है, यानी कि जॉब से निकाल सकती है। तो वहीं जो उसका पैराग्राफ बी लिखा है सात पॉइंट में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, उसमें लिखा हुआ है कि किन्हीं भी हालातों में, यानी जब एक बार आप भर्ती हो जाओगे अग्निवीर में तो चार साल के दौरान आपको कोई भी आपको यानी कि जो अगर आप खुद चाहते हैं स्वेच्छा से कि आप वहाँ से डिस्चार्ज ले लें या उसको बीआरसी बोलते हैं, वॉलंटियर वहाँ से ले लें, छूट ले लें कि भाई मुझे, मुझे जाना है, तो वो आपको नहीं दिया जाएगा। लेकिन इसमें एक पॉइंट ये भी डाल रखा है कि बहुत ही कोई विशेष, आपके विशेष कंडीशन या विशेष हालातों में ही आपको NOC दिया जाएगा या आपको आप जॉब से बाहर जा सकते हो। लेकिन दोस्तों जो मेरा मत है, मैं कहना चाहता हूँ उसमें आर्मी ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेगी, कि अगर उन्होंने ऐसा करना ही होता तो वो चार साल के लिए भर्ती क्यों करते, ठीक है। तो यानी कि फोटे बहुत कम अंतरकाल के लिए भर्ती है। तो मेरा जो मैं बता रहा हूँ, मेरी राय खुद की पर्सनल व्यक्तिगत राय, कि चौबीस साल मैं भी सर्विस करके आया हूँ और मैंने ऐसे बहुत सारे केस आर्मी के अंदर देखे हुए हैं। ऊपर से आपने जो एफिडेविट भर के दिया था, जब आप भर्ती गए होंगे तो आपसे एक एफिडेविट मांगा होगा, तो उसमें क्या ये लाइन सम्मिलित की गई है कि नहीं की गई कि जब भी आप चार साल हमारे साथ रहोगे तो आपको वहाँ से कोई भी ए, मतलब NOC नहीं दिया जाएगा, कि या चार साल के अंतरकाल में आपको उससे पहले ही अगर आपकी मर्जी रहेगी तो आपको वहाँ से नहीं छोड़ा जाएगा। ये लाइन अगर उसमें सबमिट करी है कि नहीं करी है वो आप जानते होंगे इस चीज़ को। लेकिन मैं तो ये पॉइंट नंबर सात के ऊपर कर रहा हूँ, उसमें तो यही बताया गया है कि आपको चार साल से पहले नहीं छोड़ा जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो वैसे तो मैं कह रहा हूँ कि जहाँ अगर आपका अग्निवीर में भी सिलेक्शन हो गया है तो वहाँ भी पच्चीस परसेंट में तो आप पक्के होने के चांसेज हैं ही हैं, और नहीं तो चार साल तो सर्विस करोगे ही करोगे। तो जो भी है, कहते हैं ना कि जब जब भी जो चीज़ लड्डू हाथ में आ गया उसको छोड़ना नहीं चाहिए वैसे तो पहले, और, और आपके पक्ष में फैसला आ जाता है तो, लेकिन उसके ऊपर फिर अगर ऐसे काम नहीं बनेगा तो सबसे बड़ा काम फिर हमारा वही है, कोर्ट कचहरी में ही बनता है। उसके लिए सुप्रीम कोर्ट पड़ा है, हाई कोर्ट पड़ा है, या आपके स्टेट वाले कोर्ट भी पड़े हुए हैं, वहाँ पर भी इस चीज़ का आप केस डाल सकते हैं कि सर ऐसे ऐसे उन्होंने यहाँ पर किया और अब मैं इसमें सिलेक्शन हो गया, लेकिन मेरा अभी यहाँ पर जो कॉमन एंट्रेंस एग्जाम में दे करके मुझे परमानेंट में होना है, तो अगर आप ऐसा भी कर सकते हैं। तो इसलिए आपको बिल्कुल भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है दोस्तों। ये मैंने बताई थी आपको अपनी व्यक्तिगत राय। तो फिलहाल मैं अपने शब्दों को विराम देता हूँ। मैं जो मेरा कहने का मतलब था वो आप समझ गए होंगे। जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत साथियों।